First, what is a NAFED? Second, NAFED एक cooperative society है, तो cooperative society होता क्या है इसे भी मैंने डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है। थर्ड, NAFED का basic structure and then NAFED का उद्देश्य क्या है एंड लास्ट में how does a NAFED work, NAFED work कैसे करता है, इन सभी पॉइंट्स को मैंने डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है। तो निवेदन करता हूँ मैं आपसे का वीडियो को स्किप ना करें। So thanks for joining me, I am Mrunal Nagdavane, welcome to my YouTube channel Street Language. चलिए शुरू करते हैं। National agriculture cooperative marketing federation of India, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी व्यापार संस्था, इसकी स्थापना 2 अक्टूबर 1958 को गांधी जी के जन्मदिन पर की गई थी। ओके, देन NAFED एक अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है agriculture से related, I mean top level की ऑर्गेनाइजेशन है agriculture से related. Then NAFED multi state organisation है, आई मीन सभी राज्यों के किसानों के लिए NAFED है या सभी राज्यों के किसान NAFED से जुड़ सकते हैं। Okay, then most important point, NAFED multi state cooperative society act 1912 के तहत रजिस्टर हुई थी। ओके, एंड फॉर एग्जांपल अभी जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है इस एक्ट के तहत ही रजिस्टर हुए थे। ओके, एंड फ्यूचर में भी शायद होते रहेंगे। cooperative society होता क्या है? फॉर एग्जांपल आप जिस कंपनी में एम्प्लॉयमेंट हो तो आपका जो एम रहेगा सेम आपके बॉस का भी रहेगा क्या? ऑब्वियसली नहीं रहेगा। बॉस का एम रहेगा कंपनी का प्रॉफिट अर्न हो और आपका एम रहेगा सैलरी अर्न हो। अगर आपको किसी अदर कंपनी से अच्छी ऑफर आती है विद बेस्ट सैलरी तो आप उस कंपनी में जाना ही पसंद करोगे। ओके, तो इसके ही अपोजिट होता है cooperative society. ओके, यहाँ पे अगर कंपनी डूब गई, आई मीन ऑर्गेनाइजेशन डूब गई या प्रॉफिट अर्न नहीं कर रही है, तो यहाँ के जो मेंबर होते हैं खुद अपने जेब में से पैसा डालते हैं और ऐसी ही ऑर्गेनाइजेशन चलती है, आई मीन ऐसी इनका गुजारा चलता है। ओके, यहाँ पे सभी इक्वली पार्टनर होते हैं, यहाँ पे इंडिविजुअली सबका इन्वेस्टमेंट रहता है, सभी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। Okay, and most important point इसमें यह है, सभी का कॉमन पर्पस होता है, सभी का एक ही पर्पस होता है, एक ही एम होता है सभी का, और उस एम के लिए ये काम करते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी को नहीं है उनके लिए सिंपल लैंग्वेज में, Street Language में, cooperative society की ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है, ऐसी संस्था होती है जो लोगों के भलाई के लिए काम करती है, लोगों को सेवाएं देती है, यही इनका मेन पर्पज़ होता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि फ्री में सेवाएं देते रहेंगे। अगर फ्री में सेवाएं देंगे तो ऑर्गेनाइजेशन चलेगी कैसे? ओके, तो इसके लिए तो मैंने बेस्ट एग्जांपल लाया है, तो I know थोड़ा वियर्ड रहेगा फिर भी देता हूँ। दादी की रसोई समझ लो, बट दादी की रसोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, बट फिर भी पाँच रुपये में बेस्ट क्वालिटी का खाना खिलाती है दादू की रसोई लोगों को। तो सेम cooperative society यही है। अभी आप अपना सेंस यूज़ कर सकते हो कि एग्जैक्टली cooperative society होता क्या है।
इसमें एक चेयरमैन होता है, एक वाइस चेयरमैन होता है, एक मैनेजिंग डायरेक्टर होता है एंड इसमें मेंबर्स होते हैं। इसमें 22 मेंबर्स है। Okay and most important NAFED में जो मेन मेंबर्स होते हैं वो agriculture बैकग्राउंड से ही होते हैं, आई मीन किसान ही होते हैं। NAFED का एस्टेब्लिश होने का जो मेन एम था वे ये था, कृषि उत्पादक agriculture प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग करना, किसानों को बढ़ावा देना, किसानों को सेवाएं देना, ये मेन रीज़न था NAFED की स्थापना का। ओके, बट इसके अलावा भी NAFED बहुत सारे काम करता है agriculture से रिलेटेड। आइए जानते हैं। NAFED खाद्य वस्तु की भंडारण की व्यवस्था करता है। ओके, देन agriculture machinery या instrument किसानों को डिस्ट्रीब्यूट करता है, या किसानों को खेती करने के लिए जिन भी instrument की नीड होती है वे सब डिस्ट्रीब्यूट करता है NAFED किसान को। ओके, बट फ्री में नहीं, बेहद ही चीप दामों में। ओके, देन NAFED वन उत्पादक forest produce एंड horticulture को बढ़ावा देता है, इस सब के लिए रिसोर्सेज तैयार करता है। Okay, then internationally import export का व्यापार करता है NAFED. And most important, NAFED किसानों को बढ़ावा देता है, किसानों को सपोर्ट करता है, किसानों को technical advice देता है ताकि किसानों को बूस्ट मिले, उनके लाइफ में आसानी हो। ओके, ये सब काम NAFED किसानों के लिए करता है, ये यही मेन उद्देश्य है NAFED. किसान अपनी फसल बाजारों में सीधा नहीं बेच सकता, इसलिए NAFED किसानों से उचित दाम में अनाज खरीदता है। एमएसपी के रेट के अनुसार, मिनिमम सपोर्ट प्राइस के रेट के अनुसार NAFED किसानों से अनाज खरीदता है। इसके बदले NAFED किसानों को उचित दाम भी देता है उनके अनाज का। ओके, देन NAFED ने जो अनाज किसानों से खरीदा उसे सरकार के बफर स्टॉक में जमा कर दिया जाता है। आई मीन बड़े बड़े वेयर हाउसेज होते हैं सरकार के, स्टोर हाउसेज होते हैं, वहाँ पे जमा कर दिया जाता है और यहाँ पे NAFED की जिम्मेदारी खत्म हो जाती है और F C I food corporation of India की जिम्मेदारी शुरू हो जाती है। जो भी NAFED ने अनाज खरीदा किसानों से और सरकार के बफर स्टॉक में जमा कर दिया है, उसे बाजार तक पहुंचाने की जिम्मेदारी एफ सी आई की होती है। ओके, तो कुल मिलाकर खरीदने का काम NAFED का होता है और बेचने का काम एफ सी आई का होता है। तो यह है पूरी प्रोसेस वर्किंग की NAFED की। आई होप आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आ गया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Okay, and bell icon press भी कर देना। थैंक यू सो मच पूरा वीडियो देखने के लिए। Take care self, bye bye.